प्रधाल मंच्री नारेंद्र मोदी इस वक्त गुज्रात के इन्वेस्टेस सम्मिट को सम्मोधित कर रहे हैं आये सीधे आपको लिए चलते हैं मोबिलिटी में आई आधुनिक्ता ट्रावेल और ट्रांस्पोर्टेशन का बोश्तो कम करती हैं आर्थिक विकास के लिए भी मददगार साबित होती है 21 सदी का भारत क्लीन, कंजेशन फ्री और कनिविनियन मोबिलिटी का लक्ष लेकर चले ये आज समय की मांग है और इसलिए सरकार द्वारा आज का ये कदम उठाया गया है और इसमें इंडरस्ट्री के आप सभी दिग्यज़ों की आप सभी स्टेक होल्डर्स की बहुत बड़ी भूमिका है साथियों नई स्क्रेपिंग पॉलिसी वेश्ट्टू वेल्थ कचरे से कंचन के अभ्यान की सरकुलर एकानामी की एक एहम कड़ी है ये पॉलिसी देश के शहरों से प्रदूशन कम करने और परियावरण की सुरक्षा के साथ तेज विकास के हमारी कमिट्मेंट को भी दरसाती है रियूच, रिसाइकल और रिकवरी के सिद्धान पर चलते हुए ये पॉलिसी ओटो सेक्टर में, मेटल सेक्टर में देश की आत्मनिर्भरता को भी नई उर्जा देगी इतना ही नहीं, ये पॉलिसी देश में दस हजार करोड रुपे से अधिक का नया निवेस लाएगी और हजारों रोजगार का निर्मार करेगी चाथियो, आज जो प्रोग्राम हमने लॉंच किया है, उसकी टाइमिंग अपने आप में बहुत विशेश है, हम आजादी के 75 वे वर्ष में प्रवेश करने वाले हैं, यहां से देश के लिए अगले 25 वर्ष बहुत महत्वरून है इन आने वाले 25 साल में हमारे कामकाच के तरीका, हमारे रोजमरा के जीवन, हमारे व्यापार कारोबार में अनेक अनेक परिवर्तन होने वाले हैं, होंगे ही जिस तरह टेक्नॉलोजी बदल रही हैं हमारी लाइफ स्टाइल हो या फिर हमारी एकॉनमी दोनों में बहुत बदलाव होगा इस परिवर्तन के बीच हमारे परियावरन, हमारी जमीन, हमारे संसादन, हमारे रोव मट्रियल, इन सभी की रक्षा भी उतनी ही जरूरी है टेक्नॉलोजी को ड्राइव करने वाले रेर अर्थ मेटल्स जो आज ही रेर हैं लेकिन जो मेटल आज उपलब्द हैं वो भी कब रेर हो जाएंगे यह कहना मुश्किल है बविश में हम टेक्नॉलोजी और इनोवेशन पर तो काम कर सकते हैं लेकिन जो धर्ती माता से हमें संपदा मिलती हैं वो हमारे हाथ में नहीं है इसलिए आज एक तरफ भारत डीप ओशन मिशन के माध्यम से नई संभावनाओं को तलास रहा है तो वहीं सर्कुलर एकानामी को भी प्रोजशाहित कर रहा है कोशिज यह है कि विकास को हम सस्टेनेबल बनाएं एन्वार्मेंट फ्रेंडली बनाएं क्लाइमेट चेंज की चुनवतियां हम आए दिन अनुभव कर रहे हैं इसलिए भारत को अपने हित में अपने नागरीकों के हित में बड़े कदम उठाने जरूरी हैं इसी सोच के साथ बीते सानों में एनर्जी सेक्टर में अभूत्पुर्व काम हुआ है सोलार और विंड पावर हो या फिर बायो फ्यूल आज भारत दुनिया में अग्रणी देशों में शामिल हो रहा है वेश्ट वेल्ट का एक बहुत बड़ा भियान चलाया जा रहा है इसको स्वच्छता से भी जुड़ा गया है और आत्मन निर्भरता से भी जुड़ा गया है बल्कि आजकां तो हम सडकों के निर्माण में वेश्ट का बड़ी मात्रा में उप्योग कर रहे हैं सरकारी बिल्डिंग गरीबों के लिए घर के निर्माण में भी री साइक्लिंग को प्रुसाहित किया जा रहा है साथियों ऐसे ही अनेक प्रयासों में आज आटोमेबिल सेक्टर का नाम भी जुड़ गया है इस पॉलिसी से सामान्ने परिवारों को हर प्रकार से बहुत लाब होगा सबसे पहला अलाब तो यह होगा कि पुरानी गाड़ी को स्क्रेप करने पर एक सर्टिफिकेट मिलेगा यह सर्टिफिकेट जिसके पास होगा उसे नई गाड़ी की खरीद पर रेजिस्ट्रेशन के लिए कोई पैसान नहीं देना होगा इसके साथ ही उसे रोड टेक्स में भी कुछ छुट दी जाएगी दूसरा अलाब यह होगा कि पुरानी गाड़ी की मेंटेनन्स कॉस्ट्स रिपेर कॉस्ट्स फ्यूवल एफिजन्सी इसमें भी बच्चत होगी दीसरा अलाब सीधा जीवन से जुड़ा है पुरानी गाड़िया पुरानी टेक्नोलोजी की कारण रोड एक्सिडेन का खत्रा बहुत अधिक रहता है उससे मुक्ति मिलेगी चौथा इससे हमारे स्वास्त पर प्रदूशन के कारण जो असर पड़ता है उसमें भी कमी आएगी और सबसे बड़ी बात ये है कि इस पॉलिसी के तहट गाड़ी सिर्फ उसकी एज देखकर ही स्क्रेप नहीं की जाएगी गाड़ीों का वैज्यानिक तरीके से ऑथोराइज आटोमेटेड टेस्टिंग सेंटर्स पर फिट्नेस टेस्ट होगा अगर गाड़ी अनफिट होगी तो वैज्यानिक तरीके से स्क्रेप किया जाएगा इसके लिए देश भर में जो रजिस्टर्ड वेहिकल स्क्रेपिंग फसिलिटी बनाई जाएगी वो टेक्लोलोजी ड्रिवन हो ट्रांस्परेंट हो ये भी सुनिश्चित किया जाएगा साथियों फॉर्मल स्क्रेपिंग पर क्या लाब होता है गुजरात ने तो उसे साक्षात अनुभव किया है और अभी नितिन जी ने भी इसका वर्णन किया गुजरात के अलंग को सिप रिसाइकलिंग हप के रुप में जाना जाता है अलंग दुनिया की सिप रिसाइकलिंग इंडिस्ट्री में अपनी हिस्सेदारी तेजी से बढ़ा रहा है शीप रिसाइकलिंग के इस इंफास्ट्री ने यहां रोजगार के हजारों नए अवसर तयार किये हैं इस पूरे छेत्र में इंफास्ट्री भी है और कुशल स्कील मैन पावर भी है ऐसे में जहां जो के बाद गाड़ियों की स्क्रेपिंग का भी यह बहुत बड़ा हब बन सकता है साथियों स्क्रेपिंग पॉलिसी से पुरे देश में स्क्रेप से जुड़े सेक्टर को नई उर्जा मिलेगी